और चलिए आगे बढ़ते हैं। मशहूर hockey खिलाड़ी ओलंपियन अशोक कुमार ने भारत hockey को स्वर्णिम दिन दिए हैं। hockey के मैदानों में उनकी ड्रिबलिंग की दक्षता जादुई असर करती रही है। hockey के मैदान में गेंद पर उनका नियंत्रण, रफ्तार और सधे पासों के साथ मूवमेंट बनाना अशोक कुमार की hockey की कला रही है। hockey के जादूगर कहे जाने वाले major dhyanchand के बेटे अशोक कुमार ने अपने पिता के पदचिन्हों पर चलकर भारतीय hockey में बुलंदियों को छुआ है। अशोक कुमार का जिक्र होते ही 1975 के विश्व कप के फाइनल की याद आ जाती है, जहां पर पाकिस्तान के खिलाफ उनका वो गोल भी याद किया जाता है।
विश्व कप में। <laughs> नहीं, अभी अभी हम जीत जाएँगे तो हम फिर आएँगे आपके पास।
और जब उन्होंने भारत को जीत दिलाई थी, वहीं इन सभी मुद्दों पर NETWORK10 पर अशोक कुमार ने बेबाकी से अपनी राय रखी।
घर है, उनके बेटे हैं। हालाँकि major dhyanchand जी का देहांत हो गया, लेकिन अब उनके बेटे यहाँ रहते हैं, अशोक कुमार। देखिए आप यहाँ पर सीट लगी हुई है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि उन्नीस सौ चौहत्तर के hockey के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी श्री अशोक कुमार जी, इनको प्रदान किया गया था, उनको दिया गया था।
तो आपको बता दें कि hockey के जादूगर मेजर dhyanchand को कहा जाता है, वहीं उनके बेटे अशोक कुमार का भी भारतीय hockey में एक अहम रोल रहा है।
यहाँ पे आपको चीज़ यहाँ पे दिखाना चाहूंगा कि यहाँ पर देखिए सीट लगी हुई है, कप लगे हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से अगर हम बात करें उन्नीस सौ चौहत्तर की, पचहत्तर की, तो लगातार कहीं ना कहीं जो अशोक कुमार जी हैं वो लगातार कहीं ना कहीं देश के लिए खेले और सिल्वर के साथ गोल्ड भी लेकर आए भारत के लिए।
स्वर्णिम युग भारतीय hockey में अशोक कुमार का कहा जाता है। इसी के साथ पिता के पदचिन्हों पर चलकर अशोक कुमार ने भी hockey में कई अहम मुकाम हासिल किए, साथ ही कई देश को गौरवपूर्ण पल भी दिए। वहीं आपको बता दें कि ओलंपिक में भी अशोक कुमार का पाकिस्तान के खिलाफ शानदार प्रदर्शन रहा। उन्होंने कई ऐसे गोल दागे जो कि उस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ आज भी उनको याद किया जाता है।
देश में विश्व कप hockey का चल रहा है। अगर हम बात करें अशोक कुमार जी की, तो अशोक कुमार जी भी जाने माने प्लेयर और hockey के तेज तर्रार खिलाड़ी रहे हैं। अगर हम उनके पिता की बात करें, क्योंकि जिस तरीके से अगर बात करें हम पिता की, तो पिता जो थे major dhyanchand जी थे, वो बड़े बहुत बड़े खिलाड़ी थे। और उनका आ, सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि हर बेटा चाहता है कि उनके पग चिन्हों पर चलें, तो वैसे ही अशोक कुमार जी भी उनके पग चिन्हों पर चले। कई विश्व कप उन्होंने भी देश के लिए देश को दिए। और उसके बाद अशोक कुमार जी जब उन्नीस सौ चौहत्तर में खेले, तिहत्तर में खेले और पचहत्तर में खेले, तो इन्होंने भी देश के लिए सिल्वर और विश्व वर्ल्ड कप जिताने का काम किया। हमारे साथ बात करने के लिए अशोक कुमार जी हैं। अशोक कुमार जी, NETWORK10 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर ये बताइए, विश्व कप चल रहा है, सर क्या लगता है सर, जो hockey की टीम है वो इस स्तर पे बन चुकी है? सर
सबसे पहले तो मैं इस चैनल का धन्यवाद दूँगा और आपने hockey का ज़िक्र किया है। hockey एक हमारे देश का ऐसा खेल रहा है जिसने देश को सम्मान में और अपनी जीत से आठ गोल्ड मेडल, एक सिल्वर मेडल और तीन ब्रॉन्ज मेडल दिए हैं। उसके अलावा विश्व कप के अंदर ब्रॉन्ज, सिल्वर और गोल्ड कप, जिसको हम गोल्ड मेडल बोलते हैं, वो भी दिया है। तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि उपलब्धि भारत की hockey में रही है और हम लोग, हम खिलाड़ी लोग उसके अंश रहे हैं, भाग रहे हैं।
major dhyanchand hockey के उत्पत्ति करता थे और उस परिवार में मुझे जन्म मेरा हुआ। जन्म हुआ तो आप समझ सकते हैं जब माहौल घर का हॉकीमय हो तो मेरे हाथ में भी कहीं ना कहीं से एक छोटी सी hockey पंडित सोहन लाल जी की जो मेरठ में रहते हैं, आज भी हैं वो, उनके शॉप हैं वहाँ पर, तो उस शॉप से hockey हमारे घर में आई और वो hockey ऐसी दिल को बसी कि 1964 मुझे याद है कि मैं बाबूजी के dhyanchand साहब के रिटायर होने के बाद, और जिस साल वो रिटायर हुए हैं, भारत सरकार ने उसी साल dhyanchand को देश का दूसरा एक बड़ा सम्मान भारत रत्न तो, तो बाद में आया था, उनको दूसरा बड़ा सम्मान पद्म भूषण से विभूषित किया था। ये छप्पन की बात है। और उस अवार्ड के साथ जब dhyanchand साहब घर में आए थे तो हज़ारों लोग मेरठ के उनके साथ उस मेडल को देखने के लिए और dhyanchand को देखने के लिए घर पे आए थे। तो वो कौतूहल, वो मेरे दिल में एक जिज्ञासा कि ये सब क्यों हो रहा है, क्योंकि मुझे ये तो पता था hockey से बॉल से खेलते हैं, लेकिन hockey कितनी ऊंचाई तक देश के के सम्मान को ले जाती है, ये मुझे बाद में जब मैं थोड़ा बड़ा हुआ कुछ समझ में आया तो मुझे समझ में आया। तब तक hockey मेरे हाथ में आ चुकी थी और वो hockey बढ़ते बढ़ते 1964 का एक हमारा भारत और पाकिस्तान का मैच चल रहा था टोक्यो ओलंपिक में। हमारे नामी गिरामी खिलाड़ी लोग खेल रहे थे, बलबीर सिंह जूनियर, गुरबख्श सिंह, हरविंदर सिंह, महेंद्र लाल, शंकर लक्ष्मण साहब। तो इनके नाम जब कमेंटेटर लेते थे तो उनके अपने आगे ओलंपियन शब्द लगाते थे। तो वो ओलंपियन शब्द मेरे मेरे लिए एक नया शब्द था, लेकिन उसने मुझे स्ट्राइक किया कि अशोक कुमार तुम्हें भी अब ओलंपियन ही बनना है। ये मैंने डिसाइड 1964 के उस ओलंपिक के मैच के दौरान में जब वो चल रहा था, उन शब्दों को सुना तो मेरे दिमाग में आया कि मुझे भी ओलंपियन बनना है। और उसके लिए मैंने अपनी खुद की प्रैक्टिस उसके पहले तो करते ही था, लेकिन होता ना एक सिस्टमेटिक तरीके से अपने आप को किस तरह से फिज़िकली या बॉल कंट्रोल, जिसके बारे में मेरे बारे में <laughs> कहा जाता था कि बॉल कंट्रोल, इसमें कोई दोहराई नहीं थी कि बॉल कंट्रोल वाले खिलाड़ी उस वक्त भारत में बहुत कम थे। और मुझे मौका मिला उसके बाद मोहन बगान क्लब से खेलने का, लेकिन मैंने उस उस मोहन बगान क्लब से खेलने के लिए से पहले एक बहुत बड़ा रिस्क जीवन का लिया था।
वो रिस्क ये था कि मेरा बी कॉम का एग्ज़ामिनेशन जब मैं कोटा कॉलेज राजस्थान राजस्थान में पढ़ रहा था, इंटर कॉलेज, इंटर यूनिवर्सिटी और कंबाइंड यूनिवर्सिटी में खेल चुका था उस दौरान में, वो सीढ़ियाँ जो मैं चढ़ता चला जा रहा था धीरे धीरे तो उसका मुझे फाइनल जो रिज़ल्ट जिसका जहाँ मुझे पहुँचना था मोहन बागान क्लब में, जहाँ पर हमारे ओलंपियन खिलाड़ी खेलते थे। और क्योंकि बातचीत चल रही है और कई यादें निकल के आती हैं मेरे दिमाग में, मेरे जहन में तो एक बात इस वक्त मेरे दिमाग में ये भी आई कि मैं उस मोहन बागान क्लब को ज्वाइन करने के लिए क्यों आतुर था। उसकी वजह ये थी कि जब मैंने 64 में ओलंपिक, ओलंपियन का नाम सुना तो मेरे सामने कुछ आइडियल खिलाड़ी सामने आए और मैंने फॉरवर्ड लाइन के जिस खिलाड़ी को चुना अपना आइडियल, वो थे इनामुर रहमान साहब, जिन्होंने सिक्सटी और सिक्सटी एट ओलंपिक का टूर्नामेंट खेला था और ब्रॉन्ज ब्रॉन्ज मेडलिस्ट थे। और उनके बारे में ये कहा जाता था कि वो दो बॉलों के साथ ड्रिबलिंग करते हैं। तो जो इंसान दो बॉल के साथ ड्रिबलिंग करे तो उसकी ड्रिबलिंग कितनी अच्छी होगी और कितने बेहतर खिलाड़ी होंगे। उनके साथ खेलने का मौका मुझे मोहन बगान क्लब में मिलेगा, गुरबख्श साहब के साथ खेलने का मौका मुझे मिलेगा, मुझे शाहिद नूर के साथ खेलने का मौका मिलेगा। इस तरह के वो खिलाड़ी थे। मेरे बड़े भाई राजकुमार सिंह क्लासिक प्लेयर थे। तो मुझे बस ये था कि मैं किस तरह पहुँच जाऊँ। तो मैंने अपने बी कॉम का एग्ज़ामिनेशन को अलग करा, जो बिल्कुल सामने था मेरे एक हफ्ते के बाद, और मुझे ये जब ऑफ़र आया मोहन बगान क्लब का कलकत्ता का, तो मैं वहाँ पहुँच गया किसी तरह से और मैंने टूर्नामेंट खेलना शुरू किया। अपने आप को उस ज़माने में पोजीशन चेंज करना बहुत मुश्किल काम होता था। आज तो आज की hockey में आप देखते हैं हर खिलाड़ी कहीं भी खेलता है, सिवाय दो चार खिलाड़ी को छोड़ के जो डिफेंस के होते हैं, डीप डिफेंस के होते हैं, बाकी हाफ लाइन के प्लेयर और फॉरवर्ड लाइन के प्लेयर कब आगे पीछे खेलते हैं ये आपको खेल देखने से पता चल जाता होगा। लेकिन वो पुरानी hockey जो एक मैं कहूँ आत्मा थी, जो एक ऐसी hockey थी जिसके अंदर जिसमें जादुई संज्ञा या जादूगर की संज्ञा dhyanchand को दी गई। dhyanchand जो ध्यान सिंह से dhyanchand बने, उस चाँद की रोशनी में हमारे देश ने कितने अनगिनत खिलाड़ी पैदा किए। जितने भी नाम आप लेंगे तो वो सब उसी खेल के बदौलत हैं, उस, उस hockey की बदौलत हैं जो 1928, 1932, 1936 में dhyanchand ने जीत कर इस देश को दी। जब हम सांप और सांप और भिखारियों का देश ये हुआ करता था, वो सांप और भिखारी के देश ने पूरे वर्ल्ड के अंदर जब hockey का चमत्कार दिखाया तो लोग अचरज कर गए कि अरे इनके इनके देश में तो ओलंपिक के चैंपियंस बैठे हुए हैं जिन्होंने विश्व की सब टीमों को और उन्हीं के घर में जाके बीट किया। अगर आप देखेंगे तो हॉलैंड 1928 में हमने हॉलैंड को बीट किया, अमेरिका 1932, लॉस एंजलिस, हमारी बर्लिन, हमने हमारी टीम ने 24-1 से उनको हराया। और जर्मनी जिस मैच को हिटलर देख रहा था, मैच को हिटलर इसलिए देख रहा था, उसे ये, ये उम्मीद थी कि उसकी टीम जो है वो भारत की टीम से हार जाएगी, जीत जाएगी और हम उसको हरा देंगे भारत की टीम को। वो मैच देख रहा था अपने पूरे सिपह सालारों के साथ में। बावन हज़ार का क्राउड, हम सोच सकते हैं बावन हज़ार, ये ऑफिशियल गिनती है 1936 के ओलंपिक की। कहानी बहुत लंबी है, एक लाइन और कहना चाहूँगा। वो टीम इस सपेरों और जो हमारे गरीब देश के लोग थे, उन्होंने उस टीम को चंदा दे के भेजा था, डोनेशन दे के भेजा था, क्योंकि मिनिस्ट्री थी नहीं, हमारा रास्ता नहीं, अंग्रेजों का रास्ता। उन्होंने ये ज़रूर किया कि अपनी टीम नहीं भेजी ओलंपिक के अंदर इंग्लैंड ने, जब तक भारत की टीम खेली है उसने अपनी टीम नहीं भेजी। वो पहले ही पराजय स्वीकार कर चुका था कि हम इंडियन से नहीं जीत सकते। और भारत की टीम कोई इस बैनर पे नहीं गई कि ब्रिटिश इंडिया टीम, वो गई थी भारत के नाम से, इंडिया टीम के नाम से गई थी। ये एक बहुत बड़ा काम उस वक्त, उस दौर में उस सरकार ने किया। और जब वहाँ पर मैच चल रहा था, एक गोल ही इंटरवल तक हो पाया था, हाफ टाइम का टाइम था, एक गोल से खाली भारत की टीम लीड कर रही थी जर्मनी को। हिटलर मैच देख रहा है, इंटरवल को मैच देखते देखते जब इंटरवल हुआ तो हमारे चाचा जी कैप्टन रूप सिंह, एक और नाम हमारे परिवार के उस, उस बहुत बड़े खिलाड़ी का जिसका इतना सम्मान या नाम इस देश में नहीं हुआ, जिनके नाम की स्ट्रीट जर्मन के ओलंपिक विलेज में बनाई गई। आप सोच सकते हैं जर्मन के ओलंपिक विलेज में कैप्टन रूप सिंह की स्ट्रीट बनाई गई, जो आज भी विद्यमान है, आज भी वहाँ पर मौजूद है। उस, उस खिलाड़ी ने और dhyanchand ने इंटरवल में खड़े हुए दोनों भाई और आपस में कुछ विचार विमर्श किया, विचार विमर्श किया और उनसे कहा रूप सिंह से कि रूप, अब हम अपने जूते उतार देते हैं क्योंकि ग्राउंड गीली है, हमारे पैर उन जूतों से जो हमारे पास अच्छे इक्विपमेंट नहीं है, आ, स्लिप हो रहे हैं, हमारा जो ग्रिप है पैरों का वो कमज़ोर हो रहा है, स्पीड नहीं आ पा रही है, तो हम जूते उतार के खेलते हैं ताकि उंगलियों के ग्रिप से हम उस मैच को आगे अगला हाफ जो खेल सकें।
सर इक्विपमेंट की अगर बात करें, क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि और भी खेल हैं जिसमें लोग इंटरेस्ट लेते हैं, चाहे क्रिकेट हो और भी चाहे फुटबॉल हो, लेकिन हमारा राष्ट्रीय खेल है hockey, क्योंकि कुछ संसाधन ना होने की वजह से, क्योंकि अच्छे पार्क नहीं मिल पाते, अच्छे पार्क नहीं है, तो कहीं ना कहीं प्रतिभा जो है उभर के नहीं आ पाती है। सर
ये बात तो तय है, क्योंकि हम ज़रा सी हिस्ट्री की बात कर रहे थे और इस बात इस बात बाबत ज़रूर बात है कि हमारी hockey उस गरीबी के दौर में अपने आप से आगे बढ़ी है, उन क्लबों ने आगे बढ़ाया है, उन क्लबों ने आगे बढ़ाया है। तो हमारी hockey बढ़ते बढ़ते उस मुकाम तक पहुँची जहाँ हमने गोल्ड मेडल जीतना शुरू किए। हिटलर पाँचवें पाँचवें गोल के बाद जब भारत ने किया था छत्तीस के अंदर, अपना वो कुर्सी छोड़ के और मैदान छोड़ के चला गया। तो आप समझ सकते हैं कि हिटलर जैसा शख्स इस बात को कितनी गंभीरता से उसने लिया और शर्म से लिया कि मैच छोड़ के चला गया। थे और बस फिर तो हम जवान हो जाते हैं हम लोग तो।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
अरे वो जो पुरानी बातें, उस वक्त की बातें, उस वक्त का खेल, क्योंकि वो दौर फिर दिमाग में तो वही दौर है। आज का दौर थोड़ी स्टेबल है हमारे दिमाग में।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हम तो वही अशोक कुमार है, वही अजीत पाल है, वही गोविंदा है, वही हरचरण है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो सब चीज़ें हमारे लोगों के दिमाग में आती हैं और बड़ा अच्छा होता है, एक सुखद अनुभव होता है और सबसे बढ़कर एक गर्व होता है कि हमने देश के लिए कुछ खेलों के द्वारा जो सम्मान देश को मिला है उसके हम भागीदार रहे हैं और उसमें कुछ सहयोग मेरा भी रहा है।
एक बार बिल्कुल, एक बार पुनः आपको बहुत बहुत NETWORK10 की टीम से बात करने के लिए शुक्रिया। हमारे साथ अशोक कुमार जी थे जो dhyanchand जी के बेटे हैं, उनको जादूगर कहा जाता है, भारतीय hockey टीम का जादूगर कहा जाता है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं उनके घर पे मौजूद हूँ। यहाँ पर उनकी कुछ यहाँ पे कप रखे हुए हैं, शील्ड रखे हैं, कुछ dhyanchand जी ने जीते थे, कुछ अशोक कुमार जी ने जीते थे। तो लगातार जो पीढ़ियों का जीतने का दौर था वो यहाँ पे साफ तौर पर दिख रहा है। आज हम उनके घर पर पहुँचे हैं, उनसे बात किया, उनसे बात करके मुझे भी बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने अपने विचारों को रखा, अपने खेलों को रखा, अपने दोस्तों के बारे में बताया, किस तरीके से उन्होंने 17 मिनट में गोल किया था, सभी चीज़ों को उन्होंने विचारों के माध्यम से, अ, बात रखी। और हम एक बार, अ, अशोक कुमार जी का बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं कि NETWORK10 से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरा अमित के साथ विवेक, NETWORK10 दिल्ली।